मोधी जी को प्रधान मंत्री बने चार वर्ष नहीं हुए कि अच्छे दिन का ताना मारने लगे हैं कुछ लोग जवाला लेहरू 16 वर्ष 286 दिन इंद्रा गांधी 15 वर्ष 91 दिन राजीव गांधी 5 वर्ष 32 दिन मनमोहन सिंख 10 वर्ष 4 दिन कुल मिलाकर 47 वर्ष 48 दिन में अच्छे दिन धूंड नहीं सके लोग और 4 वर्ष में ही अच्छे दिन चाहिए ये कैसा अन्याय है ये कैसी राश्ट्र भक्ती है दोस्तों फल खाना है तो पेड़ बड़ा होने दो मोदी जी की विदेश दौरों का पता है तो इन उपलब्धियों के बारे में भी पता होना चाहिए मोदी जी ने साओधी अरब को on time delivery premium charges on crude oil के लिए मना लिया है में भी मदद करेंगे वैतनाव के साथ रिष्टे में सुधार हुए है और भारत को oil देने और oil refinery में भारत के लिए मदद करेगा एरान अब डॉलर की जगह रुपए में oil देने को राजी हो गया है इससे काफी बचत होगी दोस्तो मोदी जी 28 साल के बाद Australia जाने वाले पहले प्रधान मंत्री बने हैं और वहां दोस्ती के रिष्टे बनाए अब वहां से यूरेनियम मिलेगा जिससे बिजली बनाने के लिए काफी मदद मिलेगी इंडिया ने नौर्टी इस्ट आंड अराउंड इंडिया चाइना बॉर्डर पे रोड बनाना शुरू कर दिया है ताकि हमारी आमी को जाने में दिक्कत ना हो पिछली सरकार इसे बनाने में दरती इंडिया यमन से चार हजार से भी अधिक इंडियन्स को लाने में सपल रही है ये सब मोदी जी और साओधी अरेब किंग की दोस्ती की बज़े से ही संभब हो पाया है इंडिया की एफोस की ताकत कमजोर हो गई थी इसके लिए आते ही फ्रांस से 36 रुपेल फाइटर जेट्स करीदने के लिए डील की है ये डील साथ साल से अटकी हुई थी कैनड़ा अब भारतियों को ओन राइवल वीजा देगा अब तक हम अमरीका और रूस से ही न्यूक्लियर रियाक्टर खरीच सकते थे मगर फ्रांस भारतिये कंपनी के साथ यहीं बनाएगी दोस्तों अगर एक खुशहाल और खुपसूरत भारत देखना चाहते हैं तो मेरी भारतवासियों से विनम्र विंती है अगर अच्छे दिन चाहिए तो धैरे रखे आपने प्रधान मंत्री चुला है कोई जादू कर नहीं